हेलो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक यूनिक पॉट डिकुरेशन आइडिया तो देखते रहिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अन्द तक सबसे पहले हमने एक पॉट लिया और उसके बाद स्रेमिंग डो तैयर किया फिर इसके हमने कोईल्स बनाएं और उन कोईल्स के छोटे-छोटे टुकुरे करके हमने इसके माउंस से डिकुरेशन की शुरुवात की तो देखिए एक सिंपिल सी डिजाइन कैसे बनाई जा रही है बहुत सिंपिल डिजाइन है कोईल के छोटे-छोटे टुकुरे हम इसे पेस्ट करते जाते हैं पॉट के माउच पर और इसे दुन साइट से बराबर करते जाते हैं यह देखिए इसका माउच लगभग रेडी हो गया है बेसिकली यहां पर हम कोईल्स ही यूज कर रहे हैं डिजाइनिंग के लिए कि हमें आउट लाइनिंग ही बनानी है तो यह यूनिक डिजाइन इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि इसमे हमने तीन मीडियम का यूज किया है मतलब तीन आर्ट फार्म ली हैं एक तुसरे मेक वर्क दूसरा पेंट और तीसरा मीरर पेस्टिंग यानि इक मीरर वर्क यह मीरर वर्क जो है ना लिपन आर्ट से इंस्पायर्ड है यह देखे दूसरी टीजाइन जिसमें मैंने छोटे-छोटे बीडिस बनाए हैं और इनको पेस्ट करके एक पॉइंटेड आपजेट्स से प्रिस कर दिया इसी तरीके से हम सारी डीजाइन बनाएंगे कोई ज्यादा हमको टफ डीजाइन नहीं बनानी है इजी और सिंपल डीजाइन बनाएंगे और उसे खुब्सूरती से त्यार कीएंगे कभी कभी ज्यादा कॉम्प्लिकेटिड डीजाइन जो है न अच्छी नहीं लगती हैं उन्हें बनाने में टाइम बहुत जाता है लेकिन उनका जो फाइनल लुक अच्छा नहीं आता है और कभी कभी सिंपल डीजाइन भी काफी अच्छी लगती है यहां पर सभी डीजाइन मैंने कोई से ही त्यार किये हैं कोई से ही अब देखिए भी कोई मैंने तिरिछा लगाया यहां पर हाँ एक बात और जितने भी कोई से लगाए हैं उनको मैंने रस्षी का लुक दिया है नीस उस पर हमने छोटे तीरिछे तीरिछे कट लगा दिये हैं करने के बाद में यह बहुत खुशुत लगते हैं यह डिजाइन जितने ही सिंपल है इसका फाइनल लुक उतना ही अमेजिन है उतना ही ब्यूटिफुल है यह देखिए मने यहां पर आठ यह पिटल्स बनाई हैं मेजरमेंट का ध्यान दखना पड़ेगा क्योंकि सभी सेम साइज की होने चाहिए और एक बात ध्यान दखने वाली है जो भी हम कोईल यहां पर बनाएंगे वो सब सेम मोटाई की होने चाहिए कहीं मोटे कहीं पतले नहीं होने चाहिए तब यहां भी हूं कोईल सी लगाएंगे इस पर कट लगा देंगे फिर यहां पर हम बीट्स बनाके लगाएंगे उसके नीचे फिर हम एक पाईल लगाएंगे इस तरीके से हम डीजाइने त्यार करते चले जाएंगे आप अपनी डीजाइन भी डीजाइन कर सकते हैं जैसे आपको अच्छा लगे वैसे डीजाइने बनाईएंगे बड़ ध्यान रखेगा कि आप उसमें मिरर पेस्ट करने हैं तो मिरर के साइज को ध्यान में रखते हुए भी डीजाइने बनाईएंगे इसे जब हम मिरर से यहां पर डीजाइनिंग करें यानि कि मिरर हम पेस्ट करें तो आसानी से आ जाने चाहिए उस शेप में तो यह ऐसा रहो हमारी जो शेप है वो छोटी पर जाए और मिरर बड़े हो जाएंगे यहां पर मैंने छोटे बड़े मिरर यूज किये हैं जो कि डिफेंट शेप के हैं जहां जिस शेप की जरूद पड़े और जिस साइज की जरूद पड़े वह इसी मिरर पेस्ट कियेगा अब इस खायर हम डिजाइन ही कर बना रहे हैं उसके बाद वाइट कलर करेंगे मल्डे कल में मैंने औरेंज रेड ब्लू और ग्रीन और ब्लैक का यूज किया है कॉपर डस्ट का भी यूज किया है अब हम इस पर एक वाइट कलर का कोट करेंगे पहले पाउड को सुख जाने दीजिए उसके बाद ही वाइट कलर का कोट कीजिएगा करलिंग के लिए मैंने मेटलिक कलर का यूज किया है सबी डिजाइनों में हम कलर भर लेंगे और कलर भरने के बाद मेरल पेस्टिंग करेंगे आप वीडियो को जहां से देखिए मेरा ये वीडियो अगर आप पच्छा लगे तो इसे लाइक के जिए शेर के जिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब भी केजिए मेरा और डिजाइनिंग का ये आइडिया आपको पैसा लगा कमेंट करके बताईएगा और हाँ आप ये भी बताईए कि आपको किस तरीके के वीडियो देखना पसंद है या किस तरीके कि आर्ड फार्म आप सीखना चाहते हैं मैं उसी तरीके के वीडियो बनाऊंगा कि आपना चाहते हैंिम्यों एंप्षणीव एंप ये हाँ आपन ज ін वे Łष टूह मैं नद्यका आपने मैं शीनदी पेंटिंग, फैबिक पेंटिंग, क्ले मॉडलिंग, क्राफ्ट, कई तरीके की आर्ट फार्म को बनाना सिखाता हूँ आप मेरी चैनल पर इंसर के वीडियोस देख सकते हैं आप देखिए मिरर पेस्टिंग तो मैंने कुछ बड़े मिरर यूज़ किये हैं और कोई छोटे मिरर यूज़ किये हैं यह जो सरकुल मिरर हैं बड़े वाले मिरर हैं यह जहां पर ज्यादा स्पेस है वहां मैंने इनका यूज़ किया है और जहां पर कम स्पेस है वहां पर छोटे मिरर का यूज़ किया है पीस्ट करते से में जहान रखना है कि एक पैटर्न बने है यूदि तभी खुब सुरूती आएगी यह देखिए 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 करके इसकी सुन्दरता बढ़ने की है तरल कंबिनेशन आप अपने हिसाथ से भी कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे वसी इस तरीकी डिजानों में जो एना कंटास्ट कुल ज्यादा छे लगते हैं बनने के बाद तो यह पुरा एंटीक पीस लगेगा देखिए किसी भी चीज को जो हम एक पैटर्न में लगाते हैं तो वह एक आर्ट फाम बन जाती है आर्ट कमच भी है ब्यूटिफू फीन्स इन्हें मेरे पेस्टिंग कमटीट अब ब्लेक करल करें यह यहां पर जितना भी वाइट पार्ट है यह सब हम ब्लेक करेंगे और ब्लेक करने के बाद में हम इस पर पॉपर मेट्री करल का डस देंगे आर्ट करेंगे हम लेक करेंगे लेक करेंगे करेंगे यही लभू बलेकर कम्प्लीट होने वाला है आपको यह पॉट डियाइनिंग का तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और यह भी बताईएगा यह पॉट कैसा लगा डेकोरिशन के बाद में एकदम एंटीक पीस लगा की नहीं लगा कितनी लोग इंटीक आइटम पसंद करते हैं कमेंट करें जिसे मैं और आईडियाज दे करके आशकूं जिए हलका हलका टैस्ट जडाएंगे हम मेटली करलर का जिए हलका हैं टाओर में में एंटीक आब जड़कां कर दो कितनी लगा यह बन कर त्यार होने वाला है, देखिए, एंटीक लुक आया की नहीं आया, अधि आया है तो कमेंट कीजिए, तो थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो मिलते हैं, नेक्स वीडियो में एक नए क्रिटिवटी के साथ, तब तक के लिए बाई झाल आया है